आज के फनकार फिल्मों में हम हीरो हिरोईन्स को एक से बढ़कर एक सजीली पोशाक पहने हुए दिखते हैं और कभी भी हमारे जहन में ये सवाल नहीं आता कि आखिर इन पोशाकों को डिजाइन कौन करता होगा कहानी और पटकता के अनुरूब इन वेश भूशाओं को कौन व्यवस्तित करके हीरो हिरोईन के लिए तयार करवाता होगा ये काम कोस्ट्यूम डिजाइनर का होता है और आज एक बहुत ही मशहूर और महान कोस्ट्यूम डिजाइनर की बातें आज के फ़नकार कारिक्रम में दोस्तों नमस्कार मैं हूँ आपका दूस्ति यूनुस खान और इस कारिक्रम में लेकर आया हूँ बातें भानू अथाया की अच्छा आप सूच रहे होंगे कि जैसे ही मैंने भानू अथयय का नाम लिया और उसके बाद गाना वजा फिल्म ब्रह्मचारी का आखर ये माजरा क्या है तो मैं आपको बता देता हूँ कि 1979 में आई फिल्म ब्रह्मचारी के इस गाने में मुम्ताज ने जो ओरेंज कैंडी कलर की गुटनों तक प्री प्लेटिट साड़ी पहनी थी उसे भानू अथयया ने डिजाइन किया था और कुछ इस तरह से डिजाइन किया था कि इस गाने की जो शानदार कोरियोग्राफी थी उसमें थिरकने में मुम्ताज को किसी तरह की कोई दिक्कत न हो और वो सजीले बांके नौजवान शम्मी कपूर के साथ थिरकते हुए गा सकें दू बदन एक दिल एक जान हो गए मंज़िले एक हुए हम सपर बन गए आज कर तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जबान पर सब को मालू है और सब को खबर हो गई वाकई बानु अथिया की डिजाइन इस ड्रेस में मुम्ताज की शोख अदाओं ने लोगों का दिल चुरा लिया और हर जबान पर चर्चे आ गए हिंदी फिल्मों का ये एक ऐसा गाना है जिसे हम कभी भी और कहीं भी देखना और सुनना पसंद करते हैं दरसल मुम्ताज साडी के नाम से मशूर इस ड्रेस की डिजाइनर भानु अथिया की यात्रा यहां से शुरू नहीं होती इसके लिए हमें पीछे जाना होगा साल 1929 की तरफ महराश्र का शहर कूलहापुर यहां एक बालिका ने 28 अपरेल 1929 को जन्म लिया नाम रखा गया भानुमती अन्ना साहिब राजो पाध्ये जी हां भानुमती अन्ना साहिब राजो पाध्ये क्योंकि पिता का नाम था अन्ना साहिब और माता का नाम था शान्ता भाई राजो पाध्ये अपने माता-पिता की साथ संतानों में भानुमती तीसरे नंबर पर थी आजादी के पहले का दौर था लड़कियों की शिक्षा पर उतना जोर नहीं दिया जाता था पर भानुमती के माता-पिता ने अपनी बेटी को खूब पढ़ाया उसकी रुचियों को देखते हुए और उसके टैलेंट को देखते हुए आगे चलकर भानुमती को बेचा गया मुंबई जे-जे स्कूल आफ आर्ट्स में कला की शिक्षा लेने के लिए यहां से भानुमती गोल्ड मेडल के साथ ग्रेजुएट हो गई जरा सूचिये कि समय कैसी करवट लेता है बच्पन में माता पिता ने देखा कि भानुमती रेखाचित्र बनाती है आजादी के पहले का समय था तो माता पिता ने कहा कि तुमको गांधी जी का रेखाचित्र बनाना चाहिए भानु मती ने बच्पन में ऐसा ही किया था और जरा सूचिये कि आगे चलकर भानु मती भानु अथाया बनी और सर रिचर्ड एटनबुरू की फिल्म गांधी की कोस्ट्यूम डिजाइनिंग के लिए उन्हें आसकर से नवाजा गया ये था समय का पैतरा उपकार करे तोए मन अभिमान नाने रे वैश्नव जन तो तेने कही ये जे पीड़ पराई गाने रे भानु मती का विवाह सतींद्र अथाया से हुआ था जो एक कभी और गीतकार थे ये रिष्टा लंबा नहीं चल पाया पर भानु अथाया ने आगे विवाह नहीं किया भानु अथाया ने अपनी कोस्ट्यूम डिजाइनिंग की यात्रा सन 1953 में शुरू की थे फिल्म C.I.D. के सरिये पिया जदुगर से तो ए देखा ऐसा मंतर मार आखिर होगी तेरी हार जातू नगरी से आया है कोई जदुगर उले के पहला पहला प्यार भर के आखों में खुमार जदु नगरी से आया है कोई जदुगर उले के पहला पहला प्यार इसकी बात तो हिंदी सिनिमा में ड्रिस डिजाइनिंग को लिकर उन्होंने एक नई करांती ला दी किसी जमाने में भानु अथाया महिलाओं की पत्रिकाओं के लिए फैशन विशिशक की की रूप में काम करती थी फिर वो परिधान डिजाइनिंग यानि कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग की दुनिया में आ गई अब आपको सुनवाते हैं फिल्म श्री 420 का नख्मा ये फिल्म आपने देखी ही होगी इसलिए आँखें बन करके याद कीजिए इस गाने में थिरक्ती हुई नादिरा को जिनके लिए गाउन तयार किया था भानू अथाया नही और ये कॉस्ट्यूम कितनी बड़ी हीट हुई थी उस दौर में जीने वाले लोग अच्छी तरह से समझ सकते हैं लेकिन लूके गाने कारव अथाइ ये मुड़ मुडके ना देख मुड़ मुडके बानु अथाया ने अपने इंटर्व्यूज में कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग को लेकर कई तरह की बातें कहीं उन्होंने कहा कि एक जमाना ऐसा था जबकि डिरिक्टर सेट डिजाइनर और किसी टेलर को लेकर बैट जाते थे और स्टूरी के मताबक कपड़े सिल्वा लिया करते थे लेकिन जब मैं फिल्मी दुनिया में आई तो मैंने डिरिस डिजाइनी को एक पेशेवर रूप दिया डिरिक्टर्स की बात सुनकर मैंने स्केचिस बनाना शुरू किया और एक्टर्स की परसनालिटी और कहानी की मांग के मताबक डिरिस तयार करना शुरू किया अब जरा फिल्म वक्त को याद करते हैं साधना ने फिल्म वक्त में एक खास डिरिस पहनी थी गुटनों तक ट्यूनिक और लाइक्रा लेगिंग स्टाइल वाली चूडीदार पजामे वाली ये डिरिस लोगों की बीच बहुत मशूर हुई और लड़कियों ने इसे अपन कर उस जमाने का फैशन बना दिया था कुछ फिर बदल के साथ आज भी इस तरह की पुशाक चलन में नसर आती है तो फिल्म वक्त का साधना पर फिल्म आया गया ये गाना सुनिए हम जब सिम्ट के आप की बाहूं में आ गए हम जब सिम्ट के आप की बाहूं में आ गए खुश्बू चमन को छोड़के सांसों में घुल गए खुश्बू चमन को छोड़के सांसों में घुल गए लहरा के अपने आप जवा जुल्क खुल गए हम अपने दिल पसंद पनाहों में आ गए हम जब सिम्ट के आप की बाहूं में आ गए लाखों हसीन खाब निगाहों में आ गए हम जब सिम्ट के आप की बाहूं में आ गए अब ज़रा फिल्म आमरपाली की बात कर ली जाए फिल्म आमरपाली एक कॉस्ट्यूम ड्रामा था ये कहा जा सकता है कि इस एतिहासिक फिल्म के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग करना एक चुनौती थी बानु अतहिया ने अपनी पुस्तक में इस बात का जिक्र किया है कि उन्होंने अजन्ता की गुफाओं में बनी पेंटिंग से प्रिरना ली बहुत भिक्षूओं के लिए पहने जाने वाले हलके गेरुए रंके कपड़ों को डिजाइन करना आसान नहीं था इस दोरान इन कपड़ों को पारिजात के फूलों के रंग में रंगा जाता था इस फिल्म में आमरपाली का किरदार निभाया था वैजेयन्ती माला ने और उन्होंने जो पोशाकें इस फिल्म में पहनी उनको बानू अथाया ने बड़ा सूच समझकर डिजाइन किया था कुछ इस तरह से कि स्किन फिटेड ड्रेस होने के बावजूद ये भद्दी ना लगें कहानी के अनुरूप उनमें एक गरिमा हो एक ठसक हो और एक सजीला पन हो इसी फिल्म में सुनील दत्य ने मगध के समराट का किरदार ने भाय था और भानु अथाया ने उनके लिए क्लासिक धूती तयार की थी फिल्म आमरपाली अपनी कथावस्तू वेजिन्ती माला के अभिने और उनके नृत्यों के साथ साथ शंकर जयकिशन के संगीत के लिए भी याद की जाती है और बहुत कम लोगों का ध्यान इस बात पर जाता है कि फिल्म आमरपाली को सजाने में एक बड़ा युगदान था भानु अथाया का यादू के नदे खिराती है हर मोज में हम तो दहते हैं दिल पंची बन उड़ जाता है हम खोए खोए रहते हैं बानु अथाया की ड्रेस से सजी हुई कई फिल्में आपने देखी होंगी पता नहीं आपका ध्यान इन फिल्मों में हीरो हिरोईन की पोशाकों पर गया या नहीं गया सन 1956 में C.I.D. सन 1969 में प्यासा सन 1960 वहिदा रह्मान की खुबसूरती से जगमगा गई सेलुलॉइट की स्क्रीन और इस फिल्म की पोशाकें तैयार की थी भानू अथया ने और लोग क्या है उठे? चौदवी का चांद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की खसम ला जवाब हो चौदवी का चांद हो सन 1964 में भानू अथया ने फिल्म सहब बीवी और गुलाम के कलाकारों के लिए ड्रिस डिजाइनिंग की क्या करूंगी बानू अथया की खासियत ये थी कि वो फिल्म के कितारों और कथानक को ध्यान में रखते हुए कोस्ट्यूम डिजाइन करती रहीं फिल्म रेश्मा और शेरा में उन्होंने रजिस्थान की प्रिष्ट भूमी की कमाल की पूशा के तयार की तू चंदा मैं चांदनी तू तरवर मैं शाख दे तू बादर मैं बी जुरी तू बादर मैं बी जुरी तू पंजी में पाँख दे तू बादर मैं बी जुरी तू पंजी में पाँख दे तू चंदा मैं चांदनी सन 1990 में एक बार फिर से राजिस्थानी प्रिष्ट भूमी की पूशा के तयार करने का उन्हें मौका मिला इस बार फिल्म थी गुलजार निर्देशित लेकिन तूटी हुई चुडियों से जोड़ू ये कलाई मैं पिछली गली में जाने क्या छोड़ आई मैं तूटी हुई चुडियों से जोड़ू ये कलाई मैं पिछली गली में जाने क्या छोड़ आई मैं बीपली हुई गली ओते फिर से गुजरना आया रासिली तिली धोला सिली तिली हो या रासिली तिली विल्म गाइड में वहिदा रह्मान की पुशाकें भानू अथाया ने ही तियार की थी बिन तेरे खुली भी लगाइड हाँ भर पिच कारे जखियोंने मारे भीदी मारे तारी हाई हाँ तन बड़न भूर खाप तरतन धिनत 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 धिन धिनत धिन पियातों से विल्म सत्यम शिवम सुन्दरम में जीनत अमान ने जो पुशा के पहनी थी वो भी भानु अथाया की ही डिजाइन की हुई थी सत्यम शिवम सुन्दरम सत्यम शिवम सुन्दरम सत्यम शिवम सुन्दरम सुन्दरम साल 1964 की तरफ लोटते हैं विजेंती माला, राज कपूर, रजिंदर कुमार, फिल्म संगम इस फिल्म के लिए क्रेप सिल्क की साडियां विजेंती माला के लिए चुनी गई जरा इस गाने को याद कीजिए राज कपूर, राजिंदर कुमार, विजेंती माला, शंकर यकिशन की धुन और मुखेश की आवाज साथ में लटा मंगिश कर फूनी बिस्री यादे में अस्ते गाते बचपन के रात विरात चनी आते हैं नेंद चुराने नेनन की अब कह जोंगी, करते, करते कितने सावल बीट गए हो जाने कब इन आखों का शर्मा ना जाएगा दीवाना कर पुड़ों पहता ना जाएगा दीवाना फिल्म राम तेरी गंगा मैली हो या फिल्म मेरा नाम चूकर इन फिल्मों की ड्रिस डिजाइनिंग के पीछे भानू अथाया की प्रतिभा थी कामालम रोही की फिल्म रजिया सुल्तान के लिए भी ड्रिस डिजाइनिंग का काम भानू अथाया ने किया था है दिले नादा, है दिले नादा, है दिले नादा, आर्जू क्या है, जुस्त जू क्या है, है दिले नादा, है दिले नादा, आर्जू क्या है, जुस्त जू क्या है, दिले नादा, है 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 दिले नादा, ह सन 1983 में रिचर डेटनबरो की फिल्म गांधी के लिए बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर का आसकर आवार्ड जीता था भानू अथाया ने और वो आसकर जीतने वाली पहली भारती हस्ती बन गई थी इसके बाद भी भानू अथाया की कला जारी रही थी आपको बता दें कि जब आमिर खान ने फिल्म लगान बनाई तो उसके लिए कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग का काम भानू अथाया को ही सौपा था आजादी के पहले का परिद्रिश और ग्रामिन किरदार उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती थी कि किस तरह से वो इस फिल्म में कॉस्ट्यूम डिजाइन करेंगी खास दोर पर उन्हें ये ध्यान रखना था कि फिल्म में ग्रामिन गरीब किरदार हैं जो आजादी के पहले के समय के हैं खूब रिसर्च करने के बाद उन्होंने फिल्म लगान के किरदारों के लिए कॉस्ट्यूम्स तैयार की थी आजारे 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 भले कितने लंबे हो रसते हो ठक न तेरा ये तन हो आजारे आजारे सुन ले पुकार डगरिया रहना ये रसते तरसते हो तू आजारे इस धर्ती का है राजा तू ये बात जान ले तू कठनाई से तक राजा तू नहीं हार मान ले तू ओ मित्वा सुन मित्वा तुझ को क्या दर है रे ये धर्ती अपनी है अपना अंबर है रे आशुतोष गुवारीकर की फिल्म स्वदेश के लिए भी ड्रेस डिजाइनी का काम भानू अथयया ने किया था बानू अथयया को गुलदार की फिल्म लेकिन और अशुतोष गुवारीकर की फिल्म लगान के लिए बेस्ट कोस्ट्यूम डिजाइनिंग का नैशनल अवार्ड भी मिला था कोस्ट्यूम डिजाइनिंग की अपनी इस पूरी यात्रा को उन्होंने एक किताब में संजोया है जिसका नाम है दा आर्ट आफ कोस्ट्यूम डिजाइन परिधान डिजाइनिंग के शौकीनों के लिए ये किताब किसी महतोपूर्ण गरंत से कम नहीं है 15 अक्टूबर साल 2020 भानु अथेया एक खौफनाक बीमारी से जूज रही थी इस से पहले फिल्म लगान की शूटिंग के दौरान उन्हें लकवा भी लग गया था उम्र धीरे धीरे अपना असर दिखा रही थी 15 अक्टूबर के दिन उन्होंने अपनी आखरी सांस ली भारत की एक सबसे प्रसिद्ध ड्रेस डिसाइनर इस दुनिया से विदा जरूर हो गई पर उनका नाम हमेशा रहेगा जब भी फिल्म गान्धी का जिकराएगा ब्रमचारी का, स्वदेश का, लगान का, गाईट का, सहब बीवी और गुलाम जैसी फिल्मों का जिकराएगा या चौधिवी का चांद और हिना जैसी फिल्मों का जिकराएगा भानू अथैया को लोग याद करते रहेंगे हमेशा याद करेंगे भारत की सबसे प्रसिद कोस्ट्यूम डिजाइनर के रूप में उनकी स्मृति को हमारा नमन आज के पनकार का रिकरम आज के इंदरित था औसकर पुरसकार से सम्मानित जानी मानी कोस्ट्यूम डिजाइनर भानू अथैया पर शूद आली खुर्स्वर यूनुस खान संपादन अकांग्शा सिंग प्रस्तूती रमेश कोखली आज के पनकार